जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के कुछ सैनिक समाचार है और कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो मैं आपको देना चाहूंगा। दोस्तों कई पेंशनर्स के पास फोन पे ये वाला मैसेज आया, कई पेंशनर्स कह रहे थे कि सर हमें इस मैसेज का क्या करना है। Dear customer, get your pension information at your finger tips by registering yourself on new SBI pension Seva portal.
दोस्तों एक एसबीआई पेंशन सेवा पोर्टल है।
New SBI pension Seva portal, इसमें आप पेंशन से चीजें रिलेटेड देख सकते हैं। इस पे आप रजिस्टर करके दोस्तों एक तरीके का दोस्तों ये आसान स्टेप्स हैं पेंशनर्स के लिए कि वो घर बैठे ही अपने एंड्रॉयड फ़ोन से, जिसके पास एप्पल का फ़ोन है उस फ़ोन से घर बैठे ही पेंशन सेवा पोर्टल का आनंद ले सकता है। दोस्तों इसमें आपको कुछ डिटेल्स मेंशन करनी पड़ेगी, जो भी आपकी पेंशन से रिलेटेड चीज़ें हैं, जो डाटा है वो आप देख सकेंगे इस पोर्टल के थ्रू। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आप ये करना चाहते हैं तो वो आपके ऊपर है, अगर आप नहीं करना चाहते तो दोस्तों वो भी आपके ऊपर है। आगे चलते हैं दोस्तों। दोस्तों सरकार ने जारी किया मेमोरेंडम। दोस्तों यहां पे देखिए सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है आपके लिए भी। पेंशनर एंड वेलफेयर डिपार्टमेंट ने कहा है कि उसके पास इससे संबंधित कई सवाल आए हैं, जिसमें पूछा गया है कि महंगाई भत्ता मूल पेंशन पर दिया जा रहा है अथवा पेंशन पर Commutation के बाद कम किया गया है। इस पर विभाग ने जानकारी देते हुए कहा है कि Commutation से पहले मूल पेंशन पर या फिर आयोग की सिफारिशों के आधार पर Commutation से पहले मूल पेंशन पर महंगाई राहत दी जाती रही है। कम्यूटेड पेंशन की कटौती के बाद पेंशन पर महंगाई राहत का भुगतान नहीं किया जा रहा है। दोस्तों पेंशनर्स एंड वेलफेयर डिपार्टमेंट के पास बहुत से क्वेश्चन आए दोस्तों, और ये किस पे क्वेश्चन थे कि जो डीआर कैलकुलेट होता है वो किस पे कैलकुलेट होता है, क्या Commutation माइनस करने के बाद जो रेजिडुअल पेंशन होती है उस पे डीआर कैलकुलेट होता है या बेसिक पेंशन पे डीआर कैलकुलेट होता है। दोस्तों एक मैं आपको छोटी सी कैलकुलेशन दिखाता हूं, आप समझ जाएंगे। दोस्तों अब यहां पे देखिए राजेश कुमार नायब सूबेदार। दोस्तों अगर हम इनकी मूल पेंशन देखें, बेसिक पेंशन, तो है दोस्तों इनकी 28,450। दोस्तों ये है इनकी बेसिक पेंशन। अब इनका कम्यूट अमाउंट वो भी माइनस हो रहा है, कितना हो रहा है 11,380, यानी माइनस करके जो रेजिडुअल पेंशन बनी कितनी बनी 17,070। दोस्तों जो डीआर कैलकुलेट होगा चाहे वो 38% हो, दोस्तों जो डीआर कैलकुलेट होगा वो होगा बेसिक पेंशन पे 28,450 पे। जो डीआर कैलकुलेट होता है दोस्तों वो रेजिडुअल पेंशन पे कैलकुलेट नहीं होता है। दोस्तों एक बात आपने यहां पे क्लियर हो गई, यानी बेसिक पेंशन पे डीआर कैलकुलेट होगा, उसके बाद दोस्तों फिर जो अमाउंट आएगा टोटल करके, यानी बेसिक पेंशन प्लस डीआर, उसमें से आपका Commutation माइनस हो जाएगा, यानी बेसिक पेंशन 28,450, फिर इस पे डीआर कैलकुलेट होगा 38%, फिर उनका टोटल और फिर माइनस होगा दोस्तों ये कम्यूटेड वैल्यू 11,380, तब हमारी पेंशन बनेगी। दोस्तों एक बात मैंने आपको यहां पे क्लियर कर दी। अब दोस्तों चलते हैं OROP 2 की बात। दोस्तों मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने एक ट्वीट किया है, क्या लिखा है इसमें, 43 days extension time is over, यानी आगे आने वाले महीनों में जो टाइम एक्सटेंशन था तो वो भी खत्म हो जाएगा दोस्तों 43 डेज बाद, यानी हम अगर माने तो 12 से 15 दिसंबर तक।
No order from government for payment arrear, और अभी तक हमें गवर्नमेंट की तरफ से कोई पेमेंट देखने को नहीं मिला है, ना ही एरियर देखने को मिला है, ना ही हमें OROP 2 टेबल देखने को मिली है। Letter to honourable PM RM and 3 chiefs not yet responded, और इनके द्वारा जो लेटर दिए गए थे पीएम जी को OROP के संबंध में, एरियर के संबंध में, उसका भी दोस्तों कोई जवाब नहीं आया। Delay is serious cause of concern to ESM, और दोस्तों जो इसकी देरी हो रही है ये काफ़ी नुकसान कर रही है हमारे ईएसएम के लिए। दोस्तों एक मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों जो हमें OROP 2 और एरियर अभी तक नहीं मिल पाया है, इसमें काफ़ी लंबा टाइम लग गया है, तो दोस्तों एक कारण इसका Expenditure हो सकता है कि Expenditure की वजह से हमें OROP 2 और एरियर नहीं मिल पाया है। जिस तरीके से दोस्तों 18 महीने का जो DA का एरियर था वो भी Expenditure की वजह से ही हमें अभी तक नहीं मिल पाया, मतलब पैसे का दबाव पड़ रहा है गवर्नमेंट पे, जिसकी वजह से जल्दी से जल्दी वो काम नहीं कर पा रही है। तो दोस्तों क्या OROP 2 और एरियर पे भी Expenditure का दबाव है? दोस्तों भले ही हमारे लिए सब टेबल रेडी वगैरह हो गई हो, सब कुछ चीज़ें बन गई हो, लेकिन दोस्तों एक मेन क्वेश्चन है कि आपकी जेब से मोटा अमाउंट खर्च होना है OROP 2 का, और दोस्तों किसकी जेब से? गवर्नमेंट की जेब से। तो दोस्तों जब भी पैसा निकलवाना हो किसी की भी जेब से, तो दोस्तों उस पर सोचना पड़ता है, क्वेश्चन मार्क लगता है। और दोस्तों ये तो काफ़ी पेंशनर्स की बात है। दोस्तों क्या Expenditure कारण है इसका कि हमें OROP 2 और एरियर पे इतना लेट हो रहा है? क्या दोस्तों कोई और दूसरा कारण है? तो दोस्तों आप वो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों आप मुझे बताइए क्या Expenditure, क्या Expenditure की वजह से हमें OROP 2 और एरियर में इतना लेट हो रहा है? दोस्तों एक मेरे मन में ये सवाल था जो मैंने आपसे पूछ लिया, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। बाकी दोस्तों मैं आपकी भी राय जानना चाहूँगा कि आप क्या सोचते हैं इस पे। video दोस्तों आपको अच्छा लगता है video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.